नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Settlement TV. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा होगा, उसको प्रेस कर लीजिएगा। उसके बगल में एक बेल आइकन भी होता है, उसको भी प्रेस कीजिएगा, जिससे कि मैं कोई भी वीडियो डालूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं top eight loan apps in India के बारे में, और एक न्यू अपडेट है 2023 का। और अगर मैं आपसे बात करूं तो सभी एप्लीकेशन 100% वर्किंग है फरवरी 2023 में। और यहाँ पर अगर मैं आपसे बात करूं तो देखिए, कम CIBIL स्कोर या बिना CIBIL स्कोर के भी आपको लोन मिल सकता है, बिना सैलरी स्लिप, बिना बैंक स्टेटमेंट भी आपको लोन मिल सकता है। सैलरीड, सेल्फ एम्प्लॉयड सभी के लिए वीडियो मैंने बनाया है, तो वीडियो को कंटिन्यू एंड तक वॉच करते रहिएगा। कुछ बातों का विशेष ध्यान रखिएगा, अगर आप किसी भी ऑनलाइन लोन एप्लीकेशन से लोन अप्लाई कर रहे हैं, लोन को समय पर चुकाइएगा, जिससे आपका CIBIL स्कोर हैम्पर नहीं होगा, साथ ही साथ आपको भविष्य में अन्य परेशानियां नहीं आएंगी। एक जरूरी बात मैं आपको और बता दूं, सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड से जो लोन मिलता है इसका मतलब ये नहीं होता कि उसको आपको चुकाना नहीं है, ठीक है। हर एक लोन आपके CIBIL स्कोर या आपके क्रेडिट स्कोर में जो है मतलब अपडेट होता है, और बहुत सारी क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज हैं जो कि जगह-जगह आपका डेटा अपडेट करती हैं कि आपने किस ऐप से या किस एनबीएफसी से या किस बैंक से आपने कब लोन लिया था। तो ये सारा डेटा जो है मैनेज होता है। और अगर आप टाइमली लोन का रिपेमेंट नहीं करेंगे, किसी भी लोन का, जो भी एनबीएफसी या बैंक रजिस्टर्ड एप्लीकेशन से आपने लोन लिया है, अगर आप टाइमली लोन का रिपेमेंट नहीं करेंगे, आपका CIBIL स्कोर हैम्पर होगा, साथ ही साथ आपको भविष्य में अन्य परेशानियां आएंगी। जिसमें परेशानी की अगर मैं बात करूं, बहुत सारे लोग पूछते हैं क्या भविष्य में परेशानी आएंगी। परेशानी आएगी, आपके पास हो सकता है लीगल नोटिस आ जाए पहले, उसके बाद रिकवरी प्रोसीडिंग्स स्टार्ट कर दे कंपनी, या हो सकता है अगर मैं आपसे बात करूं तो आपको भविष्य में लोन ही ना मिले, बिलफुल डिफॉल्टर आपके CIBIL स्कोर में लिख दिया जाए या आपके क्रेडिट स्कोर में बिलफुल डिफॉल्टर लिख जाए, और फिर अगर आप इन फ्यूचर अगर कभी भी अगर आप लोन अप्लाई करने जाते हैं तो वहाँ पर फिर आपको लोन रिजेक्ट हो जाएगा, लोन नहीं मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी आपने लोन जो है वो डिफ़ॉल्ट किया हुआ होगा। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, अगर आप टाइमली लोन का रिपेमेंट नहीं करेंगे आपका CIBIL स्कोर हैम्पर होगा, साथ ही साथ आपको भविष्य में बहुत सारी परेशानियां आएंगी। खैर, तो जितनी भी मैं एप्लीकेशन बता रहा हूँ ये आ, सभी एप्लीकेशंस जो हैं फ़िलहाल वर्किंग हैं, बता चुका हूँ मैं आपको। और कहीं से भी अगर आप लोन अप्लाई कर रहे हैं, सभी terms and condition, loan agreement letter, sanction letter वगैरह ध्यान से पढ़ लीजिएगा। एक ज़रूरी बात मैं जो आपको अभी बता ही रहा था कि प्ले स्टोर में बहुत सारी फर्जी लोन एप्लीकेशन मौजूद हैं, इनसे आपको बच के रहना है। जिनकी कोई एनबीएफसी नहीं होती, फर्जी लोन एप्लीकेशंस की इनकी कोई बैंक नहीं होती, ये बिना एनबीएफसी बिना बैंक के आपको लोन प्रोवाइड कराते हैं और बाद में अवैध वसूली करते हैं। तो ऐसी फर्जी लोन एप्लीकेशन से आपको दूर रहना है। जितनी भी लोन एप्लीकेशन मैं आपको ये बता रहा हूँ, ये सभी एनबीएफसी या बैंक रजिस्टर्ड लोन एप्लीकेशन से, आप चाहें तो इनमें से किसी भी लोन एप्लीकेशन से लोन ले सकते हैं। और अगर किसी भी एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन के द्वारा आपको किसी भी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम होती है, या किसी बैंक रजिस्टर्ड एप्लीकेशन के द्वारा आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है, या किसी बैंक या किसी एनबीएफसी से आपको कोई प्रॉब्लम होती है, तो उसकी कंप्लेंट आप डायरेक्टली आरबीआई के कंप्लेंट पोर्टल में रजिस्टर करा सकते हैं।
तो सभी नियम व शर्तों को जरूर पढ़ लीजिएगा लोन अप्लाई करने से पहले, यानी loan agreement letter, sanction letter. एक छोटी सी बात मैं आपको और बता दूं, थोड़ा सा समय आपका और ले लेता हूं कि बार बार बहुत सारी लोन एप्लीकेशन से भी लोन अप्लाई मत कीजिएगा, इससे भी आपके CIBIL स्कोर में इंक्वायरीज अपडेट होती हैं और उससे आपके CIBIL स्कोर में निगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। खैर, तो अभी आ, मैं आपको बताने वाला हूं top eight loan apps in India के बारे में, जो कि फिलहाल वर्क कर रही हैं। तो सबसे पहली जो एप्लीकेशन है जहां से आपको बहुत ही आसानी से लोन मिल सकता है, बहुत ही कम CIBIL स्कोर पर, इसका नाम है Moneyview personal loan app. ठीक है, आप लोग अब बोलेंगे कि कई बार बता चुके, अभी लोन प्रोवाइड करा रही है और बहुत ज़्यादा लोन प्रोवाइड करा रही है एप्लीकेशन। ठीक है, तो आप सिर्फ पाँच मिनट में यहाँ पर जो है लोन प्राप्त कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। और यहाँ पर जो लोन मिलता है वो मिलता है दस हज़ार रुपये से लेकर पाँच लाख रुपए तक का। इनका एनुअल इंटरेस्ट रेट जिसको एपीआर बोलते हैं वो सोलह से लेकर उनतालीस परसेंट तक यहाँ पर चार्ज किया जाता है और तीन महीने से लेकर पाँच साल तक के इनके यहाँ पर टेन्योर आपको मिल सकता है। ठीक है, एक करोड़ से ज़्यादा इनके यूज़र्स हैं, या बोल सकता हूँ Moneyview is trusted by more than one crore users across India. तो यहाँ पर आपको अपनी बेसिक डिटेल्स प्रोवाइड करानी है, अपनी एलिजिबिलिटी चेक करनी है, सिर्फ दो मिनट में चेक हो जाती है। आपको अपना लोन अमाउंट चूज करना है, रिपेमेंट टेन्योर चूज करना है, अपनी केवाईसी कंप्लीट करनी है, अपनी इनकम वेरिफिकेशन कराना है और पाँच हज़ार से ज़्यादा लोकेशंस पर एप्लीकेशन वर्क कर रही है। और यहाँ पर अगर मैं आपसे बात करूँ तो देखिए, आपको personal लोन ऑफर किया जाता है अगर आप सैलरीड हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, तो दोनों को ही यहाँ पर लोन ऑफर किया जाता है। मिनिमम CIBIL स्कोर छः सौ होना चाहिए, एक्सपीरियंस का साढ़े छः सौ, एज लिमिट इक्कीस से सत्तावन साल होनी चाहिए और इनकम जो है वो आपके बैंक अकाउंट में रिसीव होनी चाहिए। लैंडिंग पार्टनर्स हैं Wisdom finance private limited, Aditya Birla finance limited, DMI finance private limited. बहुत लंबी लिस्ट है, बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, तो बहुत सारे इनके एनबीएफसी पार्टनर्स हैं। चलिए अगली ऐप की तरफ चलते हैं। तो अगली जो एप्लीकेशन है इसका नाम है personal loan app Capital Now. Capital Now पे अगर आपका थोड़ा बहुत कम CIBIL स्कोर है तो आपको आसानी से यहाँ पर लोन मिल सकता है बहुत ही जल्दी। कैपिटल नाउ की अगर मैं बात करूं तो आपकी उम्र जो है इक्कीस साल से ज़्यादा होनी चाहिए। और अगर मैं आपसे बात करूं तो देखिए आपका सैलरीड प्रोफेशनल होना जरूरी है, वर्किंग होना जरूरी है एक रेपुटेड फर्म में, मिनिमम नेट मंथली सैलरी पच्चीस हज़ार रुपये होनी चाहिए, पैन कार्ड चाहिए होगा, Aadhaar card front and back या passport, recent pay slip, salary credit bank statement recent three months का, प्रेजेंट एड्रेस प्रूफ और लोन अमाउंट यहाँ पर आपको दस हज़ार रुपये से लेकर डेढ़ लाख रुपये तक का मिल सकता है। और यहाँ पर अगर मैं आपसे बात करूँ रिपेमेंट की तो पैंसठ दिनों से लेकर बारह महीने तक का आपको यहाँ पर टेन्योर मिल सकता है। चलिए यहाँ पर एनुअल इंटरेस्ट रेट की बात करूँ चौबीस से लेकर छत्तीस परसेंट है, अलग अलग लोगों को अलग अलग चार्ज किया जाता है।
प्रोसेसिंग फ़ी की बात किया है टू टू टेन परसेंट है, मतलब दो से लेकर दस परसेंट है। और हैदराबाद, बेंगलोर, चेन्नई, मुंबई, पुणे, दिल्ली, गुरुग्राम, कोलकाता और कुछ सिटीज़ में ये एप्लीकेशन वर्क करती है कैपिटल now. NBFC registered application है, ठीक है। तो आप चाहें तो इनसे चाहें तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अनु कोलोनाइजर्स लिमिटेड और भी इनकी एनबीएफसी है जिससे ये पार्टनर्ड हैं और लोन प्रोवाइड कराते हैं। अगली ऐप पर चलते हैं। तो अगली जो एप्लीकेशन है इसका नाम है smart coin personal loan application. Instant loan amount आपको मिल सकता है यहाँ पर चार हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपए तक का। बासठ दिनों से लेकर एक साल तक का आपको यहाँ पर टेन्योर मिल सकता है। इंटरेस्ट रेट रेंज की बात की जाए जीरो से तीस परसेंट है, जो कि डिपेंड करता है आपके रिस्क प्रोफाइल पर। प्रेजेंटली अवेलेबल है अठारह हज़ार से ज़्यादा पिन कोड्स पर पूरे भारत में। और आधार कार्ड, पैन कार्ड और फोटो और सेल्फी से आपका काम चल जाएगा। यहाँ पर सिंपली इतने ही डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं लोन लेने के लिए। कुछ केसेस में आपसे इनकम प्रूफ यहाँ पर लिया जा सकता है, लेकिन यहाँ पर कम CIBIL स्कोर पर लोन नहीं मिलता है, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो आपका CIBIL स्कोर अगर ठीक ठाक है तो आप स्मार्ट कॉइन से लोन अप्लाई कर सकते हैं। सिर्फ आधार कार्ड, पैन कार्ड से आपको चार हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपये तक का लोन मिल सकता है। चलिए अगली ऐप पर चलते हैं। अगली जो एप्लीकेशन है, नई एप्लीकेशन है, नाम है Zype instant personal loan app. Zype की अगर बात करूं तो यहाँ पर आपको इंस्टेंट क्रेडिट लाइन मिल सकती है पाँच लाख रुपए तक की, और उस क्रेडिट लाइन से आप लोन ले सकते हैं। मतलब अगर आपको पाँच लाख की क्रेडिट लाइन मिली, आपने उसमें से दो लाख सॉरी बीस हज़ार रुपये का आपने लोन ले लिया तो बीस हज़ार पर ही आपको ब्याज देना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कुछ आपको बेसिक डिटेल्स देनी होती है, जैसे अपना नाम, mobile number, PAN PAN card number, employment details वगैरह। बाकी के वाई सी कंप्लीट करनी होती है आधार नंबर से, और आपको सेल्फी वगैरह यहाँ पर देनी होती है। सेल्फी तो लगभग सभी एप्लीकेशन में देनी होती है, वो तो एक बोल सकता हूँ कि यूनिवर्सल डॉक्यूमेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपको बहुत सारी मतलब आप काम कर सकते हैं इस क्रेडिट लाइन से। आप बिल पेमेंट कर सकते हैं, utility bill payments, gas bill pay कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल पे कर सकते हैं, पोस्ट पेड मोबाइल बिल आप पे कर सकते हैं, बहुत सारे अलग अलग काम कर सकते हैं। फास्टैग रिचार्ज कर सकते हैं, डीटीएच रिचार्ज कर सकते हैं, ब्रॉडबैंड रिचार्ज कर सकते हैं। बाकी इनके लैंडिंग पार्टनर्स हैं RPN Finlease and securities private limited. पाँच हज़ार रुपये से लेकर पाँच लाख रुपये तक की क्रेडिट लाइन मिल सकती है। अठारह से छत्तीस परसेंट पर पर एनम इनका इंटरेस्ट रेट रेंज है। टेन और तीन महीने से लेकर बारह महीने तक का यहाँ पर आपसे चार्ज किया जा सकता है। प्रोसेसिंग फ़ी की बात किया है दो से लेकर पाँच परसेंट तक यहाँ पर चार्ज की जाती है। और इंटरेस्ट रेट जो है वो आपको पता है कि रिस्क प्रोफाइल पर बेस होते हैं, अलग अलग लोगों के हिसाब से अलग अलग यहाँ पर इंटरेस्ट रेट रेंज चार्ज किया जाता है। यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड, आधार कार्ड और मिनिमम मंथली सैलरी पंद्रह हज़ार रुपये है तो आप यहाँ पर इजीली लोन ले सकते हैं। हालांकि यहाँ पर सिर्फ आधार कार्ड, पैन कार्ड से भी लोन प्राप्त हो जाता है। अगली ऐप पर चलते हैं। अगली एप्लीकेशन का नाम है उन्नति। यहाँ पर तीन लाख रुपए तक का लोन मिल सकता है बहुत ही आसानी से, बीस हज़ार रुपये से लेकर तीन लाख रुपए तक का। टेन्योर तीन से चौबीस महीने तक का मिल सकता है। और उन्नति की अगर मैं बात करूं तो ये आ, अगर बात करूं आपसे, बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन है। आप बार्ड्स की एप्लीकेशन है, बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करते हैं आप बार्ड्स वर्क नहीं कर रही है, तो उन्नति उसकी जगह आप ट्राई कर सकते हैं। एनुअल इंटरेस्ट रेट की बात की जाए, एपीआर की सोलह से लेकर चौंतीस परसेंट है, मैक्सिमम थर्टी फोर परसेंट है। प्रोसेसिंग फ़ी की बात की जाए ढाई से लेकर पाँच परसेंट लगती है लोन अमाउंट की।
जो लोन प्रोवाइड कराए जाते हैं आपको पता ही है, अबार्ट्स कैपिटल या उनकी RBI registered बहुत सारे को लेंडिंग पार्टनर्स हैं, जैसे A B F L, H D B, Vivriti, InCred वगैरह, ठीक है। बाकी आप अबाउट जैसे आपका section loan agreement letter, sanction letter वगैरह ध्यान से पढ़ लीजिएगा। तो यहाँ पर एक जरूरी बात बता दूँ आपको, क्विक अप्रूवल डिसबर्सल है, 24 से 48 घंटे में कोई पेपर वर्क और कोलेट्रल आपको नहीं देना है, सब कुछ मोबाइल एप्लीकेशन से हो जाएगा। केवल पैन कार्ड, बैंक स्टेटमेंट और सैलरी स्लिप का रिक्वायरमेंट है। प्रॉम्प्ट कस्टमर सपोर्ट है, ये भी एक अच्छी बात है। और यहाँ पर अगर मैं आपसे बात करूँ तो आपकी सैलरी बीस हज़ार पर मंथ होनी चाहिए और आपकी उम्र जो है वो 22 से 55 साल होनी चाहिए। अब सुनिए जरूरी बात जो कि आप सुनना चाह रहे थे कि आपका कम CIBIL स्कोर भी है ना, या तो आप, आपका CIBIL स्कोर है ही नहीं, न्यू टू क्रेडिट है, मतलब बिना CIBIL स्कोर के भी आपको यहाँ पर लोन मिल सकता है, या फिर आपका CIBIL स्कोर 625 से ज़्यादा है तो आप यहाँ पर लोन अप्लाई कर सकते हैं इजीली। मुंबई, पुणे, दिल्ली, गुरुग्राम, नोएडा, बैंगलोर, मैसूर, चेन्नई, कोयम्बटूर, हैदराबाद, सिकंदराबाद, रंगारेड्डी, अहमदाबाद, सूरत, जयपुर, इंदौर और 50 से ज़्यादा सिटीज़ में एप्लीकेशन वर्क करती है। तो आपको मैंने बता ही दिया कि आपको अपनी लोन रिक्वायरमेंट वगैरह डालनी होगी और एम्प्लॉयमेंट इन्फॉर्मेशन देनी होगी, अपलोड करनी होगी अपनी K Y C, Aadhaar card, PAN card और फोटो। और अप्रूव अगर हो जाता है लोन तो सेम डे डिसबर्स भी हो जाता है, ठीक है। और लोन अप्रूवल का क्राइटेरिया की अगर मैं बात करूं, बहुत सारे एप्लीकेशन में ये वर्क करता है, मतलब लागू होता है, यही क्राइटेरिया होता है लगभग लगभग सभी पर। Income to expense ratio, demographics में एज, मैरिटल स्टेटस, एजुकेशन वगैरह, professional experience, tenure with the employer जहां पर आप जॉब करते हैं, job stability, total work experience, ETC, purpose of your loan and its authenticity, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, अगर आप इन सब क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं तो आपको लोन मिलता है, अदरवाइज नहीं मिलता है। एक एप्लीकेशन बहुत ही बेस्ट है जो कि अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इसका नाम है ब्रांच personal loan application. बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन है, मैं खुद इसका यूज़ करता हूँ। साढ़े सात सौ रुपये से लेकर पचास हज़ार रुपये तक का आपको यहाँ पर लोन मिल सकता है। और अगर मैं आपसे बात करूँ तो 24 से 36 परसेंट इनका एपीआर है, यानी इंटरेस्ट रेट रेंज है। प्रोसेसिंग फी की बात की जाए दो परसेंट ऑन बाट से। अब RBI registered जो इनकी एनबीएफसी है वो है branch international financial services private limited, और भी इनके लैंडिंग पार्टनर्स हैं। तो काफ़ी इजीली यहाँ पर सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड से बहुत ही इजीली लोन मिल जाता है। स्टार्टिंग में हो सकता है आपको लोन अमाउंट साढ़े सात सौ रुपये मिले, दो हज़ार मिले, पाँच हज़ार मिले, आपके रिस्क प्रोफाइल पर डिपेंड करता है। लेकिन कम CIBIL स्कोर, कम क्रेडिट स्कोर पर सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड पर काफ़ी इजीली लोन प्रोवाइड कराने वाला एप्लीकेशन है ब्रांच personal loan application. तो अगर आप लोन अप्लाई कर रहे हैं किसी भी लोन एप्लीकेशन से, जितनी मैं बता रहा हूँ आपको या बताने वाला हूँ, तो terms and condition, loan agreement letter, sanction letter वगैरह ध्यान से पढ़ लीजिएगा। चलिए अगली ऐप पर चलते हैं। अगली एप्लीकेशन थोड़ी नई एप्लीकेशन है, नाम है Privo instant credit line app. Privo की बात की जाए बीस हज़ार रुपये से लेकर दो लाख रुपए तक का आपको यहाँ पर लोन रेंज मिल जाता है, या बोल सकता हूँ क्रेडिट लाइन मिल जाती है। यहाँ पर अगर मैं आपसे बात करूँ तो देखिए तेरह दशमलव चार नौ प्रतिशत पर एनम से इनका इंटरेस्ट रेट रेंज स्टार्ट हो जाता है, जो कि मैक्सिमम जाता है twenty nine point nine nine percent per annum, यानी उनतीस दशमलव नौ नौ प्रतिशत पर एनम। तीन महीने से लेकर साठ महीने तक का आपको टेन्योर मिल सकता है। प्रोसेसिंग फी एक परसेंट से लेकर तीन परसेंट तक यहाँ पर चार्ज की जाती है। तो ये जो एप्लीकेशन है बहुत ही इजीली आपको क्रेडिट लाइन प्रोवाइड कराती है या लाइन ऑफ क्रेडिट आपको प्रोवाइड कराती है।
मिनिमम इन हैंड सैलरी आपकी अठारह हज़ार इससे ज़्यादा होनी चाहिए। मिनिमम CIBIL स्कोर अगर आपका साढ़े छः सौ तो भी आप यहाँ से अप्लाई करके देख सकते हैं। लेकिन फिर से बता रहा हूँ, ये जितनी भी एप्लीकेशन हैं जो कि कम CIBIL स्कोर, कम क्रेडिट स्कोर पर लोन प्रोवाइड कराती हैं, याद रखिएगा आपका पिछले कुछ समय में डिफॉल्ट ना किया हो आपने कोई भी लोन, लगभग छः महीने से लेके एक साल, ये मेरा अनुमान कहता है, ठीक है। तो अगर आपने डिफॉल्ट नहीं किया तो आप इजीली लोन अप्लाई कर सकते हैं। साढ़े छः सौ से लेकर आपका CIBIL स्कोर होना चाहिए, मिनिमम CIBIL स्कोर, ठीक है। इक्कीस से सत्तावन साल आपकी एज होनी चाहिए और आपका एंड्रॉयड यूज़र होना जरूरी है। आप चाहें तो इन्हें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं one eight double zero one zero three eight nine six one पर, और बहुत सारे प्रकार के लोन यहाँ पर मिलते हैं। किसी association finance India private limited जो है, इनकी एनबीएफसी कंपनी का नाम है, और बहुत ही आसानी से सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड से ही आपको लोन प्रोवाइड करा सकती है। कुछ आ, मतलब बोल सकता हूँ जो सैलरीड लोग हैं उनसे हो सकता है यहाँ पर सैलरी स्लिप वगैरह या बैंक स्टेटमेंट वगैरह मांगा जाए। अगली एप्लीकेशन पर चलते हैं। तो अगली जो लास्ट एप्लीकेशन है इसका नाम है Navi loans and health insurance वाली एप्लीकेशन है। दो बीस लाख रुपए तक का आपको लोन मिल सकता है यहाँ पर कैश लोन। मुझे फिलहाल उसमें लिमिट तीस हज़ार रुपये की मिली है। जी हाँ, केवल तीस हज़ार रुपये की। और nine point nine nine percent से लेकर forty five percent per annum इनका इंटरेस्ट रेट रेंज है। तीन से बहत्तर महीने तक का यहाँ पर इन आपको टेन्योर मिल सकता है। इंस्टेंट मनी ट्रांसफर हो जाती है आपके बैंक अकाउंट में, हंड्रेड परसेंट डिजिटल प्रोसेस है। अब मैं आपको बताता हूँ एक बहुत ही अच्छी बात, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दे रहा हूँ एक वीडियो का, जिसमें मैंने लोन लेकर दिखाया है नावी से, और एप्लीकेशन बहुत ही कमाल की है। मुझसे कोई भी प्रोसेसिंग फ़ी यहाँ पर चार्ज नहीं की गई थी, ठीक है। और भी मैं आपको दिखाऊंगा, देखिए उस वीडियो में चेक कीजिएगा कितनी कमाल की ऐप है ये, और कितने कम इंटरेस्ट रेट पर ऑनलाइन लोन प्रोवाइड कराने वाली एप्लीकेशन है, ठीक है। तो तीन से बहत्तर महीने तक का आपको टेन्योर मिल सकता है। इंस्टेंट मनी ट्रांसफर कर दी जाती है आपके बैंक अकाउंट में, हंड्रेड परसेंट डिजिटल प्रोसेस है। मिनिमम अगर मैं आपसे बात करूं यहाँ पर तो देखिए आपको कोई प्री क्लोजर चार्ज नहीं देना है। CIBIL स्कोर अगर आपका अच्छा है तो आप नवी से लोन ट्राई कर सकते हैं। नवी फिनसर्व लिमिटेड इनकी एनबीएफसी कंपनी का नाम है, ठीक है। तो ये थी top eight loan apps in India. और अगर मैं आपसे बात करूं तो ये सभी लोन एप्लीकेशन फिलहाल अभी वर्क कर रही है, लोन प्रोवाइड करा रही है, और आप चाहें तो इनमें से किसी भी लोन एप्लीकेशन से लोन अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन फिर से बता दे रहा हूँ, बार बार बहुत सारी लोन एप्लीकेशन से लोन अप्लाई मत कीजिएगा, इससे आपके CIBIL स्कोर में नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। एक और एप्लीकेशन का लिंक दिया है मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में, जिसका नाम है True Balance लोन एप्लीकेशन। अगर आप मेरे लिंक से ट्रू बैलेंस पर लोन अप्लाई करेंगे, काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहेंगे आपका लोन अप्रूव होने के। वहाँ पर लेवल अप लोन से आप सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड से लोन अप्लाई कर सकते हैं। और एक और लोन का वहाँ पर ऑप्शन होता है कैश लोन, तो लेवल अप लोन से आपको सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड से लोन प्राप्त हो सकता है ट्रू बैलेंस पर। लेकिन terms and condition, loan agreement letter, sanction letter, about this आपका सेक्शन, ब्याज दरें वगैरह सब कुछ पढ़ने के बाद ही लोन अप्लाई कीजिएगा। ट्रू बैलेंस से लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और अगर आप मेरे लिंक से करेंगे तो मैंने आपको बता ही दिया काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहेंगे आपका लोन अप्रूव होने के। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, फिर किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।